नमस्कार किसान भाइयों, आज हम टमाटर के हाइब्रिड वेराइटियों के बारे में चर्चा करेंगे जो ज़्यादा उत्पादन देती है। इसमें हम देखेंगे कि लगाने का जो समय है वो क्या है और प्रति एकड़ उत्पादन कितना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बी एस एफ कंपनी की नन्नेम्स यू एस अट्ठाईस तिरपन। इसका जो लगाने का जो मुख्य समय है वो जुलाई में, आप जुलाई अगस्त में लगाओगे तो ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलेगा, लेकिन वर्ष भर आप लगा सकते हो। बरसात के सीज़न में, सर्दी में और गर्मी तीनों सीज़न में आप इसको लगा सकते हो। दोस्तों, इसकी जो पौधे से जो ऊंचाई है वो पाँच से छः फीट आपको देखने को मिलेगी अगर आप तार बाँस का फाउंडेशन डालते हो तो। किसी भी राज्य में इसको लगा सकते हैं, ऐसा कोई उसमें वो नहीं है कि किसी राज्य में प्रतिबंध है। क्लाइमेट के हिसाब से भी सभी राज्यों में आप इसको लगा सकते हो। और सेकंड इसकी बात करें, एक फल का जो वजन है वो 80 से 100 ग्राम देखने को मिल जाता है। फलों का जो आकार है वो चपटा गोलाकार, काफ़ी आकर्षक फल दिखाई देता है। और इसकी फर्स्ट हार्वेस्टिंग जो है 70 से 75 दिन में आपको देखने को मिल जाएगी। 70 से 75 दिन में आप इसको तोड़ सकते हो। और दोस्तों, जो पौधे से पौधे की जो दूरी हमको जो रखनी है वो दो फीट रखना है और जो लाइन से लाइन की जो दूरी है वो चार से पाँच फीट आप रख सकते हो। जिग जैग विधि में आप अगर प्लांटेशन लगाओगे तो ज़्यादा बेहतरीन आपको रिजल्ट मिलेगा। प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें तो चालीस से पिस्तालीस टन आपको उत्पादन एक एकड़ में देखने को मिल जाएगा। एक एकड़ नर्सरी के लिए जो सीड की जो रिक्वायरमेंट है वो 40 से 60 ग्राम आपको रहेगी। और दोस्तों 10 ग्राम जो सीड का जो पैकेट है वो आपको कीमत की अगर बात करें तो 570 से 600 रुपये के आसपास आपको मिलेगा। कीमत में थोड़ा सा चेंज हो सकता है। एक पैकेट में 3000 सीड के आसपास आपको देखने को मिलेंगे और फल गोलाकार, चमकीला, शानदार variety है। अब जो अगली जो variety है उसकी हम बात करते हैं नामधारी सीड्स की एन एस बयालीस छाछठ variety है। ज़्यादातर गर्मियों में लगाओगे तो ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, लेकिन बरसात के सीज़न में भी आप इस, इस variety को लगा सकते हो। एक फल के वजन की अगर बात करें तो 90 से 100 ग्राम देखने को मिल जाता है। और अगर फल के आकार की बात करें तो चपटा गोलाकार और काफ़ी अच्छा फल आता है। फर्स्ट हार्वेस्टिंग 55 से 60 दिन में आपको देखने को मिल जाएगी। और जो पौधे की जो ऊंचाई है वो फाउंडेशन अगर तार बाँस का रहता है तो पाँच से छः फीट आपको देखने को मिलेगी इसकी ऊंचाई। और जो पौधे से पौधे की जो दूरी है वो आपको रखना है डेढ़ से दो फीट, और जो लाइन से लाइन की जो दूरी है वो आप रख सकते हो चार से साढ़े चार फीट। काफ़ी लंबे समय तक चलने वाली variety है और इसकी बंदाई आप ज़रूर करें तो आपको ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। एक एकड़ से अगर उत्पादन की बात करें तो पचास से साठ टन उत्पादन आपको मिल सकता है। उत्पादन और इसकी अगर बात करें तो पोषक तत्व प्रबंधन के ऊपर भी काफ़ी निर्भर करता है। तो लेकिन ये एक एवरेज बात करें, क्षमता पचास से साठ टन प्रति एकड़ की है। और जो सीड की अगर कीमत की बात करें तो छः से छः सौ से साढ़े छः सौ रुपये तक का आपको इसका सीड मिल जाएगा, एक पैकेट दस ग्राम। और एक एकड़ के लिए नर्सरी के लिए सीड की आवश्यकता पचास से साठ ग्राम आपको पड़ेगी। उत्पादन एवं बीमारियों के लिए अलग-अलग मौसम में लगाने के लिए सक्षम variety है, काफ़ी अच्छी variety है।
तो अब अगर हम दूसरी variety अगर की बात करें तो अर्का रक्षक है, जो खरीफ मौसम में लगाओगे तो ज़्यादा बेहतर आपको उत्पादन और रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन इसको आप तीनों ही सीज़न में आप लगा सकते हो, गर्मी में भी लगा सकते हो और ठंड में भी इसको लगा सकते हो। एक पौधे से जो उत्पादन की अगर बात करें तो 15 से 25 केजी आपको उत्पादन देखने को मिल जाएगा और एक फल की अगर वज़न की बात करें तो साठ से सत्तर ग्राम के सेगमेंट में आपको मिलेगा। और फल जो थोड़ा लंबा, नुकीला और देसी टच के हिसाब से आपको देखने को मिल जाएगा। जो इसमें अगर फर्स्ट हार्वेस्टिंग की अगर बात करें तो पैंसठ से सत्तर दिन में इसकी फर्स्ट हार्वेस्टिंग मिल जाएगी और एक एकड़ में उत्पादन साठ से सत्तर टन प्रति एकड़ आपको मिल सकता है। अगर इसकी ऊंचाई की बात करें तो पाँच से छः फीट इसकी ऊंचाई रहेगी तार बाँस पर आप अगर लगाते हो तो। एक जो कि दस ग्राम पैकेट की जो कीमत है वो चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये के आसपास आपको मिलेगी। कीमत शहर के हिसाब से अलग अलग हो सकती है और काफ़ी लंबे समय तक चलने वाली variety है, सात से आठ महीने ग्रीन रह सकती है तो काफ़ी लंबे टाइम तक इसको आप चला सकते हो, जिसमें आपको रेट भी अच्छे मिलने की संभावना बढ़ जाती है। जो नर्सरी की अगर बात करें तो एक एकड़ के लिए आपको 50 से 60 ग्राम सीड की आवश्यकता पड़ेगी और लाइन टू लाइन जो डिस्टेंस रखनी चाहिए वो चार से साढ़े चार फीट है और प्लांट टू प्लांट जो डिस्टेंस अगर बात करें तो एक से दो फीट आप इसको रख सकते हो। इस प्रकार से आप अगर लगाते हो तो आपको ज़्यादा उत्पादन देखने को मिलेगा। अब हम अगली जो variety है उसकी बात करेंगे। उस दोस्तों, उस सिजेंटा का साहो जो है ये बहुत ख़ास variety है, उत्पादन में बम्पर उत्पादन देता है। सिजेंटा साहो टी ओ बत्तीस इक्यावन। दोस्तों, बत्तीस इक्यावन जो variety है यह काफ़ी अच्छी variety है। इससे, इसके एक पौधे से आपको उत्पादन लगभग पंद्रह से पच्चीस के जी देखने को मिलेगा और जो कहीं कहीं पर ये सत्ताईस अट्ठाईस के जी भी उत्पादन मिला है, तो काफ़ी अच्छा उत्पादन है। और जो फर्स्ट हार्वेस्टिंग है वो पैंसठ से सत्तर दिन में आपको फर्स्ट हार्वेस्टिंग मिल जाएगी। और जो एक एकड़ के लिए जो नर्सरी का जो बीज है उसके लिए आप 40 से 60 ग्राम बीज की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी। और जो कीमत है, जो सीड की जो कीमत है वो थोड़ी सी नौ सौ रुपये से एक हज़ार रुपये के आसपास आपको दस ग्राम सीड मिल जाएगा। पौधे की ऊंचाई की अगर बात करें तो साढ़े पाँच फीट से साढ़े छः फीट रहेगी और फल का जो आकार है वो गोलाकार काफ़ी अच्छा फल रहता है। और सभी राज्यों में इसको आप लगा सकते हो, सीज़न की कोई समस्या नहीं है, सभी सीज़न में आप इसको लगा सकते हो, बरसात, सर्दी, गर्मी, सभी सीज़न में आप इसको लगा सकते हो। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी variety है, इन वेराइटियों का आप चयन कर सकते हो, लेकिन किसी भी variety का चयन करने से पहले, मुख्य फसल लेने से पहले आप पहले थोड़ा सा एरिया में ट्राई करें। उसके बाद में अगर आपको अच्छा लगे, आपके क्लाइमेट में जो मार्केट की जो रिक्वायरमेंट है, हर मार्केट की अलग अलग रिक्वायरमेंट रहती है, तो उस हिसाब से आपको बेस्ट लगे तो फिर मुख्य फसल लेना ज़्यादा बेहतर होगा। तो उसमें जो नुकसान की जो बात है वो रिस्क फ्री रहेगी। तो दोस्तों इस प्रकार से आप चयन करें। अब अगली जो variety है वो सबसे खास variety है, जो डिसीज़ और इन सभी के लिए काफ़ी रेजिस्टेंट variety है। दोस्तों सेमिनस कंपनी की अभिलाष एफ वन variety है, काफ़ी अच्छी variety है। दोस्तों इसकी जो फर्स्ट हार्वेस्टिंग है वो सत्तर से पचहत्तर दिन में आपको देखने को मिल जाएगी और जो एक फल से जो फल का जो वजन है वो नब्बे से एक सौ दस ग्राम आप फल का वजन रहता है और काफ़ी हाई प्रोडक्शन है। एक एकड़ में आपको 80 से 100 टन उत्पादन देखने को मिल जाएगा। और जो सीड की जो अगर कीमत की बात करें तो 500 से साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास आपको 10 ग्राम सीड आपको इसका मिल जाएगा। और लेट हार्वेस्टिंग होती है इसकी, ये एक विशेष बात है, बरसात में थोड़ी लेट हार्वेस्टिंग इसकी आती है। और फल की जो आकार की बात करें तो गोलाकार चपटा फल आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छी variety है, हाई यील्डिंग variety है, सभी राज्यों में आप इसको लगा सकते हो। मुख्य रूप से मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, बिहार, इन राज्यों में काफ़ी ज़्यादा चर्चित और प्रचलित variety है। लेकिन सीजन और टाइमिंग के हिसाब से आप सभी राज्यों में इसका चयन कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोस्तों ये तो सारे हाइब्रिड variety है, एक राशि की ऋषिका variety है, वो भी काफ़ी अच्छी variety है। उसका भी उत्पादन आप प्रति पौधा 12 से 15 केजी एक पौधे से आप निकाल सकते हो और काफ़ी डिमांड में रहती है। जो क्वालिटी है Tomato की तो वो काफ़ी अच्छी है, तो अच्छी variety आप उसका भी चयन कर सकते हो। दोस्तों किसी भी variety का चयन करने से पहले आप फिर से एक बार अपने एरिया के हिसाब से एक्सपर्ट की राय भी ले सकते हो। और जो है हमारा तो मेन यही है कि किसी भी आप नई variety का चयन करते हो तो पहले थोड़े से एरिया में लगाएं और फिर आप उसको मुख्य फसल के रूप में लें, ताकि आप उस variety को अच्छे से समझ सके। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले।